प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आज के इस क्लास में। तो आज हम पढ़ने वाले हैं कक्षा ७वी भूगोल का पाठ 7, जिसका नाम क्या है प्यारे बच्चों, मृदा। तो ये जो हमारा पाठ है ना, इसमें हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, तो मृदा के बारे में पढ़ने वाले हैं। अभी आप ये सोच रहे होंगे कि ये मृदा क्या होती है, तो आ जाइए हम समझ लेते हैं कि मृदा मतलब क्या। तो देखो, इसको ना हम लोग उदाहरण की मदद से समझेंगे। जैसे आप लोग देखते होंगे खेतों में जो भी धान उगाया जाता है या फिर गेहूं उगाया जाता है, वो किसके ऊपर उगाते हैं बताना ज़रा। आप बोलेंगे ज़मीन के ऊपर, लेकिन देखना ज़रा ध्यान से, ज़मीन के नीचे क्या होती है, मतलब वो जो फसल उगती है ना, वो किसके ऊपर उगती है, तो आप बोलेंगे वो तो मिट्टी के ऊपर उगती है। यानी मृदा का मतलब मिट्टी होता है क्या, तो हाँ आप ऐसे बोल सकते हो। वैसे दोनों में थोड़ा सा अंतर होता है, अभी मैं आपको वो अंतर भी बताऊंगी, चिंता मत करो, अभी आगे चलेंगे तो बताऊंगी। लेकिन हाँ, ऐसे हम लोग उसको नॉर्मली क्या बोल देते हैं, मिट्टी बोल देते हैं ना। मिट्टी में ही सारी फसलें क्या होती हैं, उगाई जाती हैं, ठीक है, चाहे वो धान हो, गेहूँ या गेहूँ हो, या फिर आप लोग कोई पेड़ पौधा देखते हैं तो वो भी कहाँ पर उगता है, मिट्टी में ही तो उगता है ना, ठीक है। तो ये जो पेड़ पौधे वगैरह सब जहाँ पे उग रहे हैं, जिसकी मदद से उग रहे हैं, उसी को क्या कहा जाता है प्यारे बच्चों, मृदा कहा जाता है, जो कि बहुत ही ज़रूरी है। अगर मृदा नहीं होता तो हमें खाने के लिए भी कुछ नहीं मिल पाता, क्योंकि ना गेहूं होता, ना धान होता, ना कोई फ्रूट्स यानी कि फल भी नहीं उग पाते, क्योंकि फलों के पेड़ भी कहाँ पे ग्रो करते हैं, कहाँ पे उगते हैं, तो मिट्टी के अंदर यानी मृदा के अंदर ही ग्रो करते हैं। समझ आया आप लोगों को? तो आप सोच सकते हो कि ये जो मृदा है वो हमारे लिए कितना ज़रूरी है। तो इसी के बारे में हम ये पूरा मतलब ये पूरे पार्ट में पढ़ने वाले हैं, ठीक है जी। तो चलिए फिर शुरू किया जाए, तैयार है सब लोग? तो आ जाइए, यहाँ पर हम लोग सबसे पहले जानते हो क्या देखने वाले हैं, तो यहाँ पर हम देखेंगे मृदा की निर्मित के लिए आवश्यक घटक। यानी जो मृदा है ना, अब इसको कोई इंसान नहीं बनाता, ये जानते हो, ये प्राकृतिक रूप से हमारे प्रकृति में बनता है, ठीक है जी। मतलब मृदा को कोई इंसान नहीं बना सकता, वो नेचर नेचर ही बनाते हैं, नेचुरली प्रोसेस है, ठीक है। तो ये मतलब इसको, इसके निर्माण में कौन-कौन से घटक ऐसे हैं जो इम्पोर्टेंट है, जो ज़रूरी है, उनके बारे में हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो चार घटक ऐसे हैं जो मृदा की निर्मित के लिए बहुत ही आवश्यक है। कौन-कौन से घटक? तो पहला आ जाता है प्यारे बच्चों मूल चट्टान, ठीक है। दूसरा आता है प्रादेशिक जलवायु, और तीसरा क्या आता है, जैविक घटक। यहाँ पे आप देख सकते हो तीसरा आएगा, कहाँ गया जैविक घटक, यहाँ पे होगा शायद से, हम्म ये देखो तीसरा क्या है प्यारे बच्चों, जैविक जैविक घटक। और चौथा क्या है, चौथा है आप लोगों का मोस्ट इंपॉर्टेंट समयावधि, ठीक है। तो इसके बारे में हम यहाँ पे पूरा एक एक करके पढ़ने वाले हैं। तो पहले हम यहाँ पे बात करेंगे मूल चट्टानों की। देखो जो मृदा के निर्माण का महत्वपूर्ण घटक है ना, वो क्या है, मूल चट्टान, ठीक है। क्योंकि ये जो मृदा है ना, इसका निर्माण कैसे होता है, तो, तो चट्टानों से ही होता है। चट्टान मतलब क्या है, ये जो बड़े बड़े पत्थर होते हैं ना, आ जाइए आप लोगों को बताती हूँ। देखो इतने बड़े बड़े ये जो सारे पत्थर हैं, राइट, तो यही ये क्या है, ये आपके चट्टान है, यानी कि रॉक्स है, इंग्लिश में इनको रॉक कहा जाता है। ये क्या है, चट्टान है, ठीक है। तो इन्हीं चट्टानों से क्या होता है, जो मृदा है उसका निर्माण होता है। अब आप बोलेंगे कैसे, क्योंकि मृदा हम देखते हैं वो तो पाउडर जैसा होता है, लेकिन ये चट्टान तो इतनी बड़ी है, फिर ये कैसे होता है?
तो जानते हो धीरे धीरे करके ये जो चट्टाने हैं ना, इनका अपरदन होता है। अपरदन का मतलब क्या होता है कि छोटे छोटे टुकड़ों में बट जाते हैं, समझे। ये अभी देखो इसके अंदर दरारें पड़ेंगी, फिर ये टूटेगा। अब टूटने के बाद क्या होगा, ऐसे करके ये पत्थर बनेंगे छोटे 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 छोटे, फिर इनसे ना पाउडरी मटेरियल बन जाएगा, यानी पाउडर जैसा बन जाएगा, जैसे हम जनरली मिट्टी देखते हैं वैसा वो बन जाएगा, ठीक है। तो चट्टानों के अपरदन से ही क्या होता है, मृदा का निर्माण होता है। तो आप सोच सकते हो कि ये कितना इंपॉर्टेंट है, यानी कि मृदा का मूल क्या है, तो वो चट्टान ही है, क्योंकि चट्टान से ही मृदा का निर्माण होता है, ठीक है जी। तो यहाँ पे आप समझिएगा कि मूल चट्टानों का अपरदन होता है, ये तो मैंने आपको बता ही दिया। परिणाम स्वरूप क्या होता है, जब ये अपरदन होता है तो इसके परिणाम स्वरूप जो मूल चट्टानें हैं ना, उनका चूरन बन जाता है और वो क्या करते हैं, मृदा का निर्माण करते हैं। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ, महाराष्ट्र का जो दक्कन का पठार है, जो महाराष्ट्र है ना स्टूडेंट, वो किसके ऊपर है, वो दक्कन के पठार के ऊपर महाराष्ट्र राज्य जो है वो सिचुएटेड है, ठीक है। तो यहाँ पर जो बेसाल्ट पत्थर होता है ना, ठीक है, बेसाल्ट चट्टान, उससे कौन सी मिट्टी का निर्माण होता है, तो याद रखिएगा काली मिट्टी इससे बनती है। किससे, बेसाल्ट चट्टान से, जो कहाँ पर है, महाराष्ट्र में, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिएगा इसको ना, ये जो काली मिट्टी है प्यारे बच्चों, इसको रेगुर की मृदा भी कहा जाता है। तो ये बात भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। आपसे ना परीक्षा में पूछा जा सकता है कि ये जो काली मिट्टी है ना, काली मिट्टी, इसका दूसरा नाम बताओ क्या होता है, तो आप बताइएगा रेगुर की मृदा, ठीक है। क्या था यहाँ पर, रेगुर की मृदा था ना, तो ये आप ध्यान में रखना, ठीक है जी। चलो भैया ये तो हम समझ गए। उसके बाद तो यहाँ पे एक और बात आप समझ लीजिए, जैसे कि दक्षिण भारत की मैं बात करूँ, दक्षिण भारत आपको पता है, जैसे देखो एक तो हमारा नॉर्थ भारत होता है और दूसरा हमारा दक्षिण भारत, मतलब उत्तर भारत और दक्षिण भारत होता है, ठीक है। उत्तर भारत क्या है, दक्षिण भारत क्या है, आ जाइए मैं आप लोगों को बताती हूँ। जैसे भारत का नक्शा आप लोगों ने देखा होगा कैसा होता है, जो उसका ऊपरी हिस्सा है ना, मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें भारत का नक्शा लिया है क्या मैंने, नहीं लिया, रुको मैं भारत का नक्शा इधर लाती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिएगा हमारे सामने भारत का नक्शा आ चुका है। अब इसमें दक्षिण भारत कौन सा है, उत्तर भारत कौन सा है, तो ये जो ऊपर वाले हिस्से हैं ना, क्योंकि आपको इसके बारे में पता होगा, दिशाओं के बारे में आप जानते ही होंगे। देखिए ये आपका क्या होता है, ये आपका नॉर्थ होता है, यानी कि ये है आपका उत्तर, ये वाला हिस्सा क्या होता है उत्तर, और ये जो नीचे वाला है ना ये आपका दक्षिण होता है, यानी कि साउथ, ठीक है। इधर आता है ईस्ट, ईस्ट मतलब क्या, ये हो गया पूर्व, ठीक है जी, और ये हो गया वेस्ट, यानी कि ये है प्यारे बच्चों पश्चिम। क्या है दोस्तों, ये है पश्चिम, ठीक है जी। तो इस प्रकार से ये होता है, तो समझने का प्रयास करना। अब ये जो ऊपर वाले हिस्से रहेंगे ना, ये सभी, ये जो सभी मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, ये सभी कैसे कैसे हैं, ये सभी उत्तर भारत है। और अगर मैं ये नीचे वालों की बात करूं, जैसे यहाँ का इतना जो स्टेट है, ठीक है, ये सभी किसमें आता है, दक्षिण भारत में आता है, ठीक है, ये सभी दक्षिण भारत के हिस्से हैं। तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो दक्षिण भारत है ना, यहाँ पे ग्रेनाइट और नीस नाम के जो चट्टाने हैं उनसे कौन सी मृदा का निर्माण होता है, तो लाल मृदा इनसे निर्मित होती है, ठीक है।
तो ये था मूल चट्टानों के बारे में और मुझे पूरी उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। देखो इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है आपको ध्यान में रखने वाली कि ब्लैक सॉइल यानी कि काली मिट्टी किससे बनती है, तो बेसाल्ट चट्टानों से मिलकर के बनती है। काली मिट्टी का नाम रेगुर की मृदा भी है। और एक और बात समझ लेना, लाल मिट्टी का निर्माण कैसे होता है, तो दक्षिण भारत में जो ग्रेनाइट और नीस चट्टाने हैं इनसे इनका निर्माण होता है लाल मृदा का। ठीक है जी, चलिए अभी हम यहाँ पे आगे बात करेंगे। जो हमारा दूसरा घटक है वो क्या है, प्रादेशिक जलवायु, यानी जो प्रदेश है ना वहाँ का जलवायु कैसा है। ठीक है, जलवायु जैसे अलग अलग प्रदेश का अलग अलग होता है, कहीं पे सूखा जलवायु होता है मतलब ड्राई मतलब सूखा जलवायु होता है, कहीं पे ह्यूमिड, ह्यूमिड का मतलब क्या, जैसे उमस भरा, ओके, तो ऐसा भी जलवायु कहीं पर होता है। समझ में आ रहा है आप लोगों को? तो जलवायु के ऊपर भी कई सारे आ, मतलब ये जो निर्माण है मिट्टी का, सॉइल का, ये डिपेंड करता है। ठीक है, तो आ जाइए यहाँ पे इसका, इसके बारे में भी हम समझ लेते हैं कि ये प्रादेशिक जलवायु कैसे इसको अफेक्ट करता है। तो देखो, मृदा की निर्मित को प्रभावित करने वाला यह भी एक महत्वपूर्ण घटक है। जैसे हमने देखा था कि चट्टान महत्वपूर्ण है, वैसे ही जो जलवायु है वो भी घटक है, मतलब महत्वपूर्ण घटक है। ठीक है, देखो जो आपका ये प्रोसेस है ना, आप समझने का प्रयास करना, प्रदेश की जलवायु पर अपरदन की प्रक्रिया निर्भर करती है। यानी जो अपरदन की प्रक्रिया प्रक्रिया हो रही है, अपरदन मतलब क्या, रॉक्स का छोटे छोटे टुकड़ों में बंटना, वो किसके ऊपर निर्भर है, तो वो निर्भर करता है किसके ऊपर, जलवायु के ऊपर। ठीक है, और यही डिसाइड करता है, यानी कि यह निश्चित करता है अपरदन की प्रक्रिया की तीव्रता कितनी होगी, मतलब वो जल्दी जल्दी होगा या फिर धीरे धीरे करके होगा, इसकी तीव्रता को कौन कौन निश्चित करता है, तो जो वहाँ की जलवायु होती है ना वो निश्चित करती है। ठीक है जी, फिर यहाँ पे आप समझने का प्रयास करना, मैं आपको बताती हूँ, बहुत ही अच्छी बात यहाँ पे, मतलब बहुत ही सिंपल से बात लिखी गई है, आपको समझना होगा। देखो, एक ही चट्टान से विविध प्रकार की मिट्टी की निर्मित जलवायु में पाए जाने वाले अंतर के कारण हो सकती है। आपको बताती हूँ, देखो जैसे कि यहाँ पर आप समझने की कोशिश करना, मान लो कि ये एक, ये एक प्रदेश है, लो जी ये एक प्रदेश हो गया। ठीक है, यहाँ का जो जलवायु है ना वो अलग है, समझो यहाँ का जलवायु अलग है और यहाँ का जलवायु क्या है प्यारे बच्चों, अलग है। ठीक है, यहाँ पर भी वही रॉक पाई जाती है, मान लीजिए यहाँ पर बेसाल्ट रॉक पाई जाती है, इधर भी क्या है, बेसाल्ट रॉक पाई जाती है, बराबर। तो देखो रॉक मतलब वही चट्टान, यहाँ पर भी वही चट्टान पाई जा रही है, यहाँ पर भी वही चट्टान पाई जा रही है, लेकिन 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 जलवायु में अंतर के कारण होगा क्या, यहाँ पे अलग प्रकार की मिट्टी का निर्माण होगा और यहाँ पर अलग प्रकार की मिट्टी का निर्माण होगा। जैसे कि आप लोगों को बताती हूँ, समझने की कोशिश करना। जैसे अगर मैं महाराष्ट्र के वो दक्कन का पठार की बात करूं, ठीक है, यहाँ पे लिखती हूँ दक्कन का पठार, ठीक है, अब मैं महाराष्ट्र की बात कर रही हूँ, यहाँ पे कौन से प्रकार का पत्थर है, मतलब चट्टान है, बेसाल्ट। ये देखो मैंने इंग्लिश में लिख दिया ना, अच्छा कोई बात नहीं, ठीक है, यहाँ पे बेसाल्ट ऐसे लिख देती हूँ मैं, हम्म। यहाँ पर इस प्रकार का पत्थर है, ठीक है। तो होगा क्या, यहाँ की जलवायु कैसी है, जनरली अगर देखा जाए सामान्यतः कैसी होती है, शुष्क होती है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको समझ आएगा। देखो जैसे कि सह्याद्री के पश्चिमी पश्चिमी भाग में आर्द्र जलवायु के कारण वहां बेसाल्ट चट्टानों में निक्षालन यानी लीचिंग प्रक्रिया से लाल मृदा तैयार होती है। मृदा का यह प्रकार दक्कन के पठार पर शुष्क जलवायु से निर्मित रेगुर मृदा से अलग है। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर बताती हूँ, जैसे महाराष्ट्र में यहाँ का जो जलवायु है वो कैसा है प्यारे बच्चों, शुष्क है, ठीक है। और यहाँ की जलवायु मैं अगर दक्षिण ये इसकी बात करूँ, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है किसकी बात यहाँ पे की जा रही है, आप थोड़ा इसको समझो। सह्याद्री के पश्चिम भाग में, अब आप सोचेंगे ये सह्याद्री कहाँ पर है, तो आपको दिखा देती हूँ ये मैप में देखिएगा सह्याद्री माउंटेन कहाँ पर आता है। तो यहाँ से ये वाला जो हिस्सा है ना, इसी में एक नीलगिरी का भी पहाड़ आता है यहीं पे, ठीक है। तो ये वाला जो हिस्सा है ना, ये सह्याद्री सह्याद्री पर्वत का ये हिस्सा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आता है वहां पे भी बेसाल्ट चट्टाने ही है, लेकिन यहाँ का जो ये क्या कहते हैं, जो यहाँ का जलवायु है वो कैसा है प्यारे बच्चों, आर्द्र है, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ की जलवायु कैसी है, आर्द्र है। देखो देखो यहाँ की जलवायु कैसी है, आर्द्र है यानी कि ह्यूमिड है, और यहाँ की जलवायु कैसी है, शुष्क है। तो अब इसके कारण क्या होता है, यहाँ पर किस प्रकार की सॉइल का निर्माण होगा और यहाँ पे किस प्रकार के सॉइल का निर्माण होगा। तो यहाँ पर तो हमारा रेगुर की मृदा यानी कि ब्लैक सॉइल मतलब काली मिट्टी का निर्माण होता है। रेगुर, रेगुर मतलब आ, काली मिट्टी, ठीक है, आप इसको काली मिट्टी को रेगुर भी बोला जाता है ना। तो यहाँ पे काली मिट्टी का निर्माण होगा। लेकिन अगर मैं यहाँ की बात करूँ तो यहाँ पर किस प्रकार की मिट्टी का मतलब किस प्रकार की सॉइल बनेगी, तो आप देख सकते हो यहाँ पे लाल मृदा तैयार होती है। कैसी मृदा तैयार होती है प्यारे बच्चों, लाल मृदा तैयार होती है। अब इसको समझना है, एक बार एक बार फिर से बताती हूँ, ध्यान से सुनो। इधर क्या होगा, इधर जलवायु शुष्क है, ये देखो मैंने गलत लिख दिया, ये जलवायु क्या है यहाँ की शुष्क है। तो देखो पत्थर तो वही है, मतलब जो चट्टान है वही है, लेकिन बस ये जलवायु में अंतर के कारण यहाँ पे किस प्रकार की मिट्टी का निर्माण हुआ, काली मिट्टी का। लेकिन यहाँ पर हमने क्या देखा, यहाँ की जलवायु आर्द्र है और बेसाल्ट चट्टान यहाँ पर भी है, लेकिन यहाँ पर जो मिट्टी का प्रकार है वो चेंज हो गया, जो मृदा का प्रकार है वो तो बदल गया, ठीक है। तो किसके कारण ये बदला है, जलवायु के कारण बदला है। तो आप सोच सकते हो कि जलवायु कितना जरूरी है, है ना। इसके कारण हमें मिट्टी के जो प्रकार है उसमें दे उसमें आ, मतलब चेंजेस देखने के लिए मिल सकते हैं, ठीक है जी। यहाँ पे एक और बात आप लोगों को बताना चाहती हूँ, जैसे हम लोगों ने एक उधर प्रोसेस देखा था निक्षालन, निक्षालन प्रक्रिया। अब ये क्या होती है बताएंगे जरा, तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। जैसे मान लीजिए यहाँ पर ऊपर क्या है प्यारे बच्चों, ये सब मिट्टी है, ये क्या है आपका सॉइल है, ठीक है, ये मृदा है। अब नीचे क्या है प्यारे बच्चों, ये सारे पत्थर है। तो होगा क्या, मान लीजिए पानी इसके ऊपर आया, तो जब पानी इसको ऐसा ठेलेगा तो क्या होगा, ये जो मिट्टी है वो बह करके यहाँ पर ये पत्थरों में आ जाएंगी, ऐसे ही तो होगा, मिट्टी बह करके ये पत्थरों में आ जाएंगे, ठीक है, ऐसे करके इधर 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 आ जाएंगे। तो ये जो प्रोसेस है ना, ये जो प्रक्रिया है, इसी को क्या कहा जाता है, निक्षालन प्रक्रिया कहा जाता है। तो वही है कि निक्षालन प्रक्रिया के द्वारा क्या होता है, यहाँ पे जो लाल मिट्टी है उसका लाल मृदा का निर्माण होता है और दक्कन के पठार पर रेगुर मृदा की निर्मित होती है। और ये दोनों अलग है, मतलब ये दोनों बन तो रहे हैं बेसाल्ट चट्टान से ही, लेकिन दोनों में क्लाइमेट के अंतर के कारण इनका जो प्रकार है वो भी बदल गया है, ठीक है जी। तो ये था प्यारे बच्चों प्रादेशिक जलवायु। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वाला जो टॉपिक है, मतलब ये वाला जो पॉइंट है, ये भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे जैविक घटक की। अब ये जैविक घटक क्या होते हैं, तो देखो एक तो होता है, आप समझने का प्रयास कीजिएगा, देखिए एक तो आप लोगों के जैविक घटक होते हैं दोस्तों, क्या होते हैं जी, जैविक घटक, ठीक है, और दूसरे होते हैं अजैविक घटक, ठीक है। जैविक मतलब क्या, देखो जीव मतलब क्या होता है, जीव यानी कि हम जीव हैं। अगर हमने कोई आ, ये एनिमल वगैरह देख लिया, जानवर, तो वो भी क्या होते हैं, जीव होते हैं। तो समझने का प्रयास करना, देखो होता क्या है, जो घटक, सुनना, जो घटक किससे संबंधित हो, जीवों से संबंधित हो, ठीक है, related with living things, okay, वो वो क्या होते हैं, वो सभी जैविक घटक होते हैं। और जो अजैविक घटक क्या होते हैं, जैसे मैं आपको इसका एग्जाम्पल बताती हूँ, उदाहरण बताती हूँ। जैसे मान लीजिए कि कोई एनिमल हो गया, कोई जानवर का अवशेष, ठीक है, जानवर का अवशेष मतलब कोई जानवर जो है वो मर गया, ठीक है, तो उसका जो अवशेष बचा रहेगा ये कहाँ से मिल रहा है, वो जो जानवर का अवशेष है वो हमें कहाँ से मिला, जानवर से मिला। जानवर क्या है, वो एक जीव है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, जैविक घटक हो जाएगा। वैसे ही अगर मैं बात करूँ जो पेड़ों की पत्तियाँ होती हैं, ठीक है, पेड़ों की पत्तियां, अब ये भी क्या है प्यारे बच्चों, जैविक घटक ही तो है, क्योंकि पेड़ क्या होते हैं, जीव होते हैं, उनसे ये प्राप्त हुई, ठीक है, ये सभी जैविक घटक है। अजैविक घटक क्या होते हैं, तो जो जीवों से संबंधित ना हो, जैसे कि मैं आपको बताती हूँ हवा हो गया, ठीक है जी, हवा बताइए क्या है, ये अजैविक घटक है, ये किसी जीव से प्राप्त नहीं होता। अगर हम बात करें पानी की, तो पानी भी भाई अजैविक घटक ही है, ठीक है, तो जैविक और अजैविक घटक ये होते हैं। तो यहाँ पर हमें जैविक घटकों के बारे में पढ़ना है, ओके। आप जानते हैं जो हमारी मृदा होती है ना, उसमें जैविक घटक भी मिले हुए होते हैं। अगर बस आपके पास क्या है, बस यही है चट्टान, जो चट्टानों का पाउडर वाला मटेरियल है, बस अगर वो है तो आप उसको सॉइल नहीं बोल सकते। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि चट्टानों का अपरदन होकर उसका चूर्ण बन, चूर्ण बनता है, परंतु यह चूर्ण मृदा नहीं है। यानी कि जब चट्टानों का अपरदन होता है तो उससे तो चूर्ण बन जाता है, पाउडर बन जाता है, लेकिन वो पाउडर मृदा नहीं है। तो फिर मृदा क्या है, तो मृदा में ना जैविक पदार्थ क्या होते हैं, मिले हुए होते हैं। तो जब उसमें जैविक पदार्थ मिल जाते हैं वो पाउडरी मटेरियल में, वो चूर्ण में, तब जाके हम लोग उसको क्या बोल सकते हैं, उसको मृदा बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा, अभी देखो सवाल ये उठता है, जैसे मैं आपको बता रही हूँ कि उसमें जैविक घटक मिले हुए होने चाहिए, है ना। तो ये जैविक घटक आते कहाँ से हैं बताएंगे जरा। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे कि प्रदेश की वनस्पतियां व प्राणियों प्राणियों के होने वाले विघटन से ये जैविक पदार्थ मृदा में मिश्रित हो जाते हैं। यानी देखो होता क्या है, जैसे अभी मैं आपको आ, एग्ज़ाम्पल के थ्रू बताती हूँ। जैसे देखिए, ये आपका क्या है प्यारे बच्चों, सॉइल है, मतलब वो जो चूरन जो हुआ था अपरदन के कारण, वो जो चूरन था वो यहाँ पे पूरा है, ठीक है। अब इसको आप मृदा नहीं बोल सकते, मृदा में जैविक घटक भी मिश्रित होने चाहिए। अब जैविक घटक क्या है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई पौधा है, ठीक है, पौधा सूख गया तो उसकी जो पत्तियाँ हैं वो यहाँ पे गिर जाएँगी। मान लो ये क्या है, पत्ती है, ठीक है, तो वो पत्ती यहाँ पे सूख करके गिर चुकी है। मान लीजिए कोई कीड़ा मकोड़ा है वो यहीं पे मर गया, ठीक है, इस प्रकार से कोई कीड़ा है वो यहाँ पे मर गया, राइट। तो होगा क्या, ये सभी ना मिट्टी के अंदर मिल जाते हैं। कैसे मिलते हैं, ये तो इतने बड़े बड़े हैं, फिर वो सॉइल के अंदर कैसे मिलेंगे? तो जानते हो कुछ ना बहुत ही छोटे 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 क्या होते हैं, जीव होते हैं, बहुत ही छोटे, जिनको आप अपनी इन आंखों से नहीं देख सकते, इसके लिए आपको माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो वो सभी क्या करते हैं, इनका धीरे धीरे विघटन कर देते हैं, यानी कि इनको खाते रहते खाते रहते इसी में फिर वो मिट्टी में पूरा के पूरा इनको क्या कर देते हैं प्यारे बच्चों, मिला देते हैं। और इस प्रकार से जो जैविक घटक है वो इसमें मिल जाते हैं, और जैविक घटक मिलने के बाद जो यहाँ पे चूड़न तैयार होता है, इसी को हम लोग मृदा का नाम, मतलब इसी को हम लोग मृदा कहते हैं, ठीक है। और आपको एक और बात बताऊं, ये जो सारे जैविक घटक इसमें मिल गए हैं ना, तो जब ये मिल जाते हैं तो इसको क्या कहा जाता है प्यारे बच्चों, ह्यूमस कहा जाता है। क्या कहा जाता है, ह्यूमस। एग्जाम में ना आपसे पूछा जा सकता है कि ह्यूमस किसको कहते हैं, तो आप बताइएगा कि जब जैविक घटक मृदा के अंदर मिश्रित हो जाते हैं पूरा अच्छे से, तो उसी को हम लोग ह्यूमस के नाम से जानते हैं, ठीक है। समझ आया? तो देखो यहाँ पे वही लिखा हुआ है, आप लोगों को बताती हूँ कि क्या क्या मिश्रित होते हैं। तो वनस्पतियों की जड़ें, यानी जो वनस्पतियां, मान लीजिए कोई पेड़ उगा हुआ है, ठीक है, अब वो पेड़ सूख गया है ना, तो क्या होगा, उसकी जो जड़ें हैं वो तो मिट्टी में मिल जाती हैं, वो ऐसे उनको कोई उखाड़ के थोड़े ना लेकर के जाते हैं, वो मिट्टी में मिल जाती है। फिर जो खरपतवार होते हैं, ऐसे कोई पेड़ सूख करके गिर गया, ये सब कुछ, और प्राणियों के मृतावशेष, यानी जो कोई प्राणी है, कोई मर गया उसी जमीन पे, तो ये सभी का क्या होता है प्यारे बच्चों, विघटन होता है, है ना। और वो पानी के कारण क्या होते हैं, सड़ जाते हैं। और जो सूक्ष्म जीव होते हैं, छोटे छोटे जीव होते हैं, वो क्या करते हैं, इनका विघटन कर देते हैं, जैसे कि केचुए, सहस्त्रपाद, दीमक, कनखजूरा, कनखजूरा जानते हैं ना, चींटियां आदि। ऐसे विघटित हुए पदार्थों को क्या कहा जाता है प्यारे बच्चों, ह्यूमस कहा जाता है, जो मैंने आपको अभी अभी बताया था। अब सुनना ध्यान से, अगर मृदा में ह्यूमस की मात्रा अधिक होती है तो मृदा ज़्यादा उपजाऊ होती है, ठीक है। अगर मान लीजिए आपके पास सॉइल है, उसमें जितना ज़्यादा ह्यूमस की मात्रा होगी, आपकी आपकी मृदा उतना ही ज़्यादा उपजाऊ होगी। उपजाऊ का मतलब क्या होता है, जिसमें फसल अच्छे प्रकार से उग पाए, ठीक है। ऐसी मिट्टी यानी कि ऐसी मृदा को हम क्या कहते हैं, उपजाऊ मृदा कहते हैं, ठीक है। तो जिसमें ह्यूमस की मात्रा अधिक होगी वहाँ पे वहाँ की मृदा कैसी होगी, उपजाऊ होगी। और जहाँ पर ह्यूमस की मात्रा कम होगी वहाँ की जो सॉइल है वो थोड़ी कम उपजाऊ होगी इसके कंपैरिजन में, ठीक है, अगर इससे दोनों को कंपेयर किया जाए तो, ठीक है। चलो अब यहाँ पे कुछ और बातें आप लोगों को बताती हूँ। जैसे क्या आप केचुआ खाद के बारे में जानते हैं प्यारे बच्चों? जैसे खेतों में खाद भी डाला जाता है ना, अगर हमें अच्छी फसल चाहिए तो हम क्या करते हैं, खेतों में खाद भी डालते हैं। तो इसी प्रकार में, मतलब इसी प्रक्रिया में एक ना केचुआ खाद होता है, यानी कि केंचुओं की मदद से। केचुआ आप जानते हैं ना, केचुआ को क्या कहा जाता है, किसानों का मित्र कहा जाता है, क्योंकि वो क्या करते हैं, किसानों की मदद करते हैं खेती करने में, ठीक है।
आप बोलेंगे कैसे खेती करने में मदद करते हैं, बताओ ज़रा। अगर आपके ज़मीन में केचुए ज़्यादा है ना तो आपकी फसल बहुत अच्छे से उगेगी, क्योंकि वो क्या करते हैं, मिट्टी को खोदते रहते हैं, ऊपर नीचे ऊपर नीचे मिट्टी को करते रहते हैं और इस प्रकार से क्या होता है, आपकी मिट्टी जो है वो उपजाऊ बन जाती है, ठीक है ना। तो केचुओं की मदद से भी खाद बनाया जाता है, जिसको केचुआ खाद कहा जाता है। और वो कैसे बनाते हैं, तो ये एक प्रक्रिया होती है, पूरा अच्छे से एक प्रोसेस के थ्रू उसको प्रॉपरली बनाया जाता है, जिसके अंदर ये सब कुछ रखा जाएगा, केचुए रखे जाएंगे, फिर उनको खाने के लिए ये जो होंगे ना, जो वनस्पतियाँ होंगी उनके पत्ते रखे जाएंगे, छिलके रखे जाएंगे, पानी भी उनको समय समय पे दिया जाएगा और तब जाके केचुआ खाद बन करके तैयार हो जाता है और फिर उसको खेतों में ले जा करके आप लोग डाल सकते हो और फसल अच्छी प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। जब केचुआ खाद बनाते हैं ना तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, अगर आप प्रॉपरली ध्यान नहीं रखोगे तो फिर आपका खाद नहीं निर्माण हो पाएगा। तो गीला कचरा चाहिए होता है, जल चाहिए होता है, उष्णता यानी कि उष्णता भी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि पूरा ठंडी में ही आपने छोड़ दिया या फिर पूरा गर्मी ही कर दिया, वहाँ पे प्रॉपरली टेम्परेचर का भी ध्यान रखा जाता है, ठीक है। चलो, तो ये तीसरा फैक्टर था, यानी कि तीसरा घटक था। अब हम यहाँ पे बात करेंगे प्यारे बच्चों चौथे घटक की, जो क्या है, समयावधि। अब समयावधि क्या है, तो देखो समयावधि भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर मैं ये मृदा की बात करूँ ना स्टूडेंट, तो क्या होता है, मृदा का निर्माण ना ये एक बहुत ही धीमी प्रक्रिया है, ये धीरे धीरे करके होता है। ऐसे नहीं होगा कि आज आप देख करके गए यहाँ पे कुछ भी नहीं है, दूसरे दिन आकर के देखा तो इतना मृदा बन चुका है, ऐसे नहीं होता। वो उसको बनने के लिए ना हजारों साल लग जाते हैं। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो देखिएगा दो दशमलव पाँच यानी कि टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की परत निर्माण होने में हजारों समय, हजारों वर्षों का समय लग जाता है, ठीक है। टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की मृदा की परत का निर्माण होने में कितना टाइम लग जाता है, तो हजारों वर्षों का समय लग जाता है, है ना। तो ये क्या है, ये एक मंद गति वाली प्रोसेस है, यानी कि वो धीरे धीरे करके होती है, ठीक है। तो इसीलिए हम क्या बोल सकते हैं कि मृदा क्या है भाई, अनमोल है, इसका कोई मोल नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये इतना स्लो प्रोसेस है, हजारों वर्षों में जिसका निर्माण हो रहा है। बताना जरा, आप कितनी भी कोशिश कर लो, लाख कोशिश कर लो, लेकिन वो इतनी जल्दी इसका निर्माण हो ही नहीं सकता, बहुत ही मुश्किल प्रोसेस है। तो फिर इसीलिए हम इसको क्या बोल सकते हैं कि मृदा क्या होती है प्यारे बच्चों, अनमोल होती है, यह ध्यान में रखो, ठीक है। अब एक और बात आप लोगों को बताती हूँ, सुनना ध्यान से। ज, मतलब जिस भी क्षेत्र में अधिक तापमान होगा, अधिक वर्षा होगी, वहां पर मृदा का निर्माण जो है, मतलब वो जो प्रक्रिया है मृदा निर्माण की, वो जल्दी होगी, शीघ्र होगी। और जहां पर कम वर्षा वाले जो क्षेत्र हैं और जहां पर कम तापमान रहेगा, वहां पे मृदा की निर्मित, मतलब मृदा की निर्मित की जो समयावधि है वो थोड़ा अधिक होगी। इसके कंपेरिजन में अगर दोनों को आप कंपेयर करोगे, तुलना करोगे, तो आपको पता लगेगा कि यहाँ पे जल्दी से निर्माण हो जाएगा और यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि यहाँ पे कम वर्षा भी है और कम टेम्परेचर यानी कि कम तापमान भी है, ठीक है।
समझ आया? तो ये था आप लोगों का चौथा फैक्टर, मतलब चौथा घटक समयावधि। तो कौन कौन से घटक मैंने आप लोगों को बताए हैं जरा बताना। तो तो सबसे पहले हमने मूल चट्टान देखा, फिर प्राकृतिक जलवायु, प्रादेशिक जलवायु कैसी है, उसके बाद हमने जैविक घटक देखा, और चौथा मैंने आपको बताया प्यारे बच्चों समयावधि, ठीक है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ तक तो हमने वो जो चारों घटक दिए थे उनके बारे में पढ़ लिया है। चलो अभी आगे और कंटिन्यू करते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग सीखेंगे, ठीक है, चिंता मत करो। अभी एक और आगे का भी कुछ स्टडी कर लेते हैं, फिर उसके बाद ये लेक्चर को ख़त्म करेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आपको कुछ और बातें बताना चाहती हूँ, जैसे कि जो मृदा होती है उसका हम यूज़ करते हैं, किसके लिए उपयोग करते हैं, तो खेती में उसका जनरली मतलब इसका मुख्य रूप से कहाँ पर यूज़ किया जाता है, तो खेती के काम में ही इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। और ये जो मृदा एक संसाधन है ना, हम ऐसे बोल सकते हैं कि मृदा का संसाधन के रूप में मानव उपयोग करता है, ठीक है। तो ये प्रकृति से प्राप्त संसाधन है, मृदा प्रकृति से, क्योंकि मृदा को कोई इंसान नहीं बनाता है ना, तो ये क्या है, ये अनमोल है, ठीक है जी। अब देखो यहाँ पे एक और बात बताती हूँ, जैसे कि अभी आज के टाइम पे क्या किया जाता है, अधिक फसल प्राप्त करने के लिए, यानी लोगों को क्या लगता है कि अगर हम लोग क्या करेंगे, जो केमिकल वाली चीज़ें हैं अगर हम उनका यूज़ करेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है रासायनिक खाद, ठीक है। देखो एक तो रासायनिक खाद होती है और एक तो नेचुरल प्रोसेस से बनने वाला खाद होता है। जैसे हमने वो केचुआ खाद देखा था, वो नेचुरल प्रोसेस से बनने वाला खाद है। तो अगर आप वो अपने मिट्टी में डालोगे, सॉइल में डालोगे, तो उसकी गुणवत्ता बिगड़ेगी नहीं। लेकिन अगर आप लोगों ने ये रासायनिक खादों का बहुत ज़्यादा यूज़ कर लिया तो क्या होगा, मृदा की गुणवत्ता पर इसका असर पड़ता है, यानी कि जो उसकी गुणवत्ता है वो क्या हो जाती है, नीचे चली जाती है, कम हो जाती है। इसीलिए कोशिश करना चाहिए कि रासायनिक खादों का कम से कम यूज़ किया जाए। पर आज के टाइम पे लोग करते हैं क्योंकि उनको लगता है कि ज़्यादा फसल मिलनी चाहिए और इस चक्कर में आकर के पूरा जो अपना मिट्टी है उसकी गुणवत्ता को ख़राब कर लेते हैं। तो अधिक कृषि उपज प्राप्त करने के लिए खेतों में अनेक प्रकार के रासायनिक खादों एवं कीटनाशकों का बड़े पैमाने पर उपयोग किया जाता है, जिससे मृदा की गुणवत्ता क्या हो जाती है, कम हो जाती है, ठीक है। तो आज आज के टाइम पे इसका यूज़ किया भी जा रहा है, ठीक है जी। यहाँ पे आ जाओ, आप लोगों को बताती हूँ। जैसे मैंने आपको बताया था ना कि मिट्टी और मृदा दो अलग अलग चीजें हैं, दोनों का मतलब सेम नहीं होता है। स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था, तो देखो यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि दोनों वन एंड द सेम नहीं है, दोनों में डिफरेंस होता है। क्या डिफरेंस होता है, जैसे कि अपर्दित चट्टानों के चूर्ण, अधूरे अथवा पूरी तरह से सड़े हुए जैविक पदार्थ एवं असंख्य सूक्ष्मजीव मृदा में पाए जाते हैं। देखो मृदा में ये सब चीजें पाई जाती हैं, क्या क्या, एक तो अपर्दित चट्टानों के अधूरे वो जो चूर्ण पाए जाते हैं, इसके अलावा पूरी तरह से सड़े हुए या फिर आ, मतलब कम सड़े हुए वो जैविक पदार्थ भी उसके अंदर होते हैं, और क्या होते हैं, असंख्य सूक्ष्म जीव भी होते हैं मृदा के अंदर, ठीक है। और क्या होता है, मृदा में ना अजैविक और जैविक घटकों के बीच में सतत अंतरक्रिया चलती रहती है, ठीक है, उनके बीच में इंटरेक्शंस होते रहते हैं। समझ में आ रहा है आप लोगों को। और वनस्पतियों की वृद्धि के लिए आवश्यक पोषक पोषक द्रव्य जो है वो कहाँ से प्राप्त होते हैं, मृदा से ही प्राप्त होते हैं। यानी कि अगर जैसे वनस्पतियां जो होती हैं उनके, जैसे मान लो हमको पोषक द्रव्य चाहिए कि नहीं, अगर अगर हमें पोषक तत्व नहीं मिलेंगे तो फिर हम कैसे अपना काम कर पाएंगे। जो हम खाना खाते हैं उससे हमें पोषक तत्व मिलता है, वैसे ही वनस्पतियों को भी तो चाहिए ना, तो वो कहाँ से लेते हैं, वो मृदा से ही प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो मृदा में ये सब कुछ मिला हुआ होता है।
समझ रहे हो? लेकिन इसके विपरीत अगर मैं मिट्टी की बात करूँ तो मिट्टी बस एक पदार्थ है, बस एक पदार्थ है जिसका उपयोग कौन करता है? तो जो ये होते हैं ना कुम्हार लोग, जिससे मिट्टी के, जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, ठीक है, तो वो इसका उपयोग करते हैं मिट्टी का। और जो किसान है वो किसका उपयोग करते हैं? मृदा का उपयोग करते हैं। समझे दोनों के बीच का अंतर क्या है प्यारे बच्चों? मिट्टी से वो सब कुछ आप ये बस क्या है, ये बस एक पदार्थ है, लेकिन मृदा के अंदर सारी चीज़ें मिक्स होती हैं जिसकी वजह से प्लांट जो है वो अच्छे से ग्रो कर पाते हैं, प्लांट यानी पौधे, ठीक है। फिर यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक ना प्रक्रिया, मतलब एक क्या कहते हैं उसको, एक्टिविटी दी गई है, ठीक है। तो इसमें आप क्या कर सकते हो, आपको मैं बता रही हूँ, आप कीजिएगा ज़रूर। आपको तीन गमले लेने हैं, इस प्रकार से समान आकार के ले लेना। फिर इसको खाली छोड़ना, इसमें कुछ भी मत डालना, कुछ नहीं डालना है, इसको ऐसे खाली छोड़ देना। फिर उसके बाद ये दूसरे वाले गमले में आप क्या करोगे, देखो गमला हम लेते हैं तो नीचे छेद रहता है ना, तो वो छेद को बंद कर देना और इसमें ना पानी भर देना। क्या भरोगे प्यारे बच्चों? पानी भर दीजिएगा। और इसमें आपको मिट्टी भरना है, क्या भरना है, ये वाले गमले में आप लोगों को मिट्टी भर देना है, ठीक है। फिर ये तीनों को ना, ये तीनों गमलों में आप क्या करना, जो बीज होते हैं, अगर आपके घर पे कोई भी बीज हुए, जैसे कि मैं आपको बताती हूँ, धान का, धान का, मटर का, चौलाई का, मूंग, मेथी, गेहूँ, धनिया, जो भी आपके बीज है वो आप तीनों में डाल दीजिएगा, ठीक है। और फिर तीनों को ना सन के यानी सूरज के सामने ले जा करके रख देना, ताकि वहाँ पे सूरज की किरण है जो वो प्रॉपरली इनके ऊपर पड़ पाए, ठीक है। और फिर चार से पाँच दिन, चार से पाँच दिन लिखा है ना, हाँ, चार से पाँच दिन तक आप क्या करोगे, ये दोनों पौधों में पानी देते रहना। किसमें किसमें, इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना, इसमें डालना, इसमें कुछ मत डालना, पहले से ही पानी भरा हुआ है, ठीक है। और फिर उसके बाद उसका अच्छे से निरीक्षण करना चार पाँच दिनों के बाद, और फिर आप देखोगे उसमें क्या पाओगे। तो क्या होगा दोस्तों, बताएंगे ज़रा, बताना। जिसमें मिट्टी होगी यहाँ पर तो छोटे छोटे पौधे अच्छे से हमें बढ़ते हुए दिखाई देंगे, और जिसमें पानी भरा हुआ था वहाँ के जो बीज है ना वो तो सड़ गए होंगे, मतलब सड़ ही गए होंगे, ठीक है। और इसमें क्या होगा, यहाँ पर भी वो अच्छे से उग नहीं पाए होंगे, क्योंकि इसमें पानी तो हम डाल रहे थे और सूर्य का प्रकाश भी मिल रहा था, लेकिन भैया इसमें मिट्टी नहीं था, मृदा नहीं थी। अब मृदा नहीं है तो कैसे कोई पौधा उगेगा, क्योंकि पौधे के उगने के लिए मृदा बहुत ही ज़रूरी है, इसके बिना कुछ हो ही नहीं सकता, समझे। तो ये आप एक्टिविटी अपने स्कूल में कर सकते हो अपने मास्टर के साथ, मतलब टीचर के साथ, ठीक है जी। चलिए भौगोलिक स्पष्टीकरण हम देखेंगे इसी का, जो हमने ये एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है, इसी का। तो देखो यहाँ से हमको क्या समझ में आया, पहले बात तो ये समझिएगा कि जो वनस्पति है, वनस्पति जीवन, वो हमारे लिए यानी जीव सृष्टि के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्योंकि देखो हम क्या करते हैं, हम रेगुलरली सांस लेते रहते हैं, सांस लेते हैं तो क्या मतलब क्या जाता है हमारे अंदर, ऑक्सीजन जाता है। अब ये ऑक्सीजन हमको मिलता कहाँ से बताना ज़रा, तो पौधों से ही मिलता है। तो अगर पेड़ पौधे नहीं होंगे हमें ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो हम नहीं जी पाएंगे, है ना। तो वनस्पति जीवन बहुत ही जरूरी है जीव सृष्टि के लिए। अब एक और बात समझो, ये जो वनस्पतियां हैं ना, इनके लिए क्या जरूरी है, अगर इनको प्रॉपरली अच्छे से इनकी वृद्धि करनी है, इनको उगाना है, तो इसके लिए हमें चाहिए होगा मृदा, ठीक है। तो मृदा का इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंस है, ठीक है। मृदा बहुत ज़रूरी है। अगर मृदा नहीं होगी तो वनस्पतियाँ नहीं उग पाएंगी और वनस्पतियाँ नहीं उगेंगी तो फिर हम भी नहीं रह पाएंगे, ठीक है। मैं आपको एक बात बताती हूँ, देखो यहाँ पर क्या बताया गया है, बताया जा रहा है कि जहाँ पर उपजाऊ मृदा होती है वहाँ पर वनस्पति जीवन बड़ी मात्रा में क्या होता है, समृद्ध होता है। यानी जहाँ पर अच्छे से पूरा मिट्टी रहेगी, सॉइल, सॉइल यानी कि जो मृदा उपजाऊ रहेगी, वहाँ पर बहुत ही अच्छा हमें वेजिटेशन यानी कि जो वनस्पतियां हैं वो हमें देखने के लिए मिलेंगी। जैसे कि विषुवत वृत्तीय प्रदेश की अगर मैं बात करूं, अब आप बोलेंगे विषुवत वृत्तीय प्रदेश क्या है, तो ये हमने बना दिया हमारा अर्थ। हाँ, गोला अच्छे से नहीं बन पाया, यह हमारा अर्थ है, ठीक है। देखो इसको क्या कहा जाता है, आप जानते होंगे, विषुवत रेखा कहते हैं ना, तो इसके आसपास वाला जो एरिया है उसको कहा जाता है विषुवत वृत्तीय प्रदेश कहा जाता है, ठीक है। आप लोगों ने जो आपका पार्ट छः था उसमें आपने पढ़ा होगा अलग अलग प्रदेश के बारे में, हमने उधर पढ़ा भी था, ठीक है। तो यहाँ पे सब कुछ अच्छे से अवेलेबल होता है, मतलब उपलब्ध होता है, मृदा यहाँ की उपजाऊ होती है, इसके कारण यहाँ पे हमें सब कुछ प्रॉपरली अच्छे से देखने के लिए मिलता है। लेकिन अगर इसी के अपोजिट में बात करूँ तो जो मरुस्थलीय प्रदेश है वहाँ पर जो मृदा मृदा है ना वो उपजाऊ नहीं होती है। अब उपजाऊ नहीं है तो वहाँ पर वनस्पति सृष्टि का अभाव पाया जाता है, यानी कि वनस्पतियाँ वहाँ पे ज़्यादा अच्छे से नहीं उगती हैं। जैसे आप लोगों ने देखा भी होगा जो मरुस्थलीय प्रदेश होते हैं वहाँ पे मतलब दूसरे जो एरियाज है, जैसे दूसरे जगह पे कैसे घास वगैरह सब कुछ उग जाते हैं, कहीं पे भी बीज डालो उग जाता है, ऐसा मरुस्थलीय प्रदेश में नहीं होता है, क्योंकि वहाँ की वहाँ की जो मृदा है वो उपजाऊ नहीं है, ठीक है, मरुस्थलीय प्रदेश। फिर यहाँ पे एक और बात समझिएगा कि जहाँ पे मृदा की कमी होती है वहाँ पर भी वनस्पतियों का अभाव हमें देखने के लिए मिलता है, क्योंकि वनस्पतियाँ कहाँ पर उग पाएंगी, जहाँ पर मृदा होगी। तो जहाँ पर मृदा का अभाव होता है वहाँ पर वनस्पतियाँ अच्छे से उग नहीं पाती हैं। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ ध्रुवीय प्रदेश। अब आप बोलेंगे ध्रुवीय प्रदेश क्या है, तो देखो बच्चों ये हो गया हमारा अर्थ, ये तो हमारा क्या है, अर्थ मतलब पृथ्वी, ये क्या होता है, ये हमारा विषुवत रेखा होता है, ये हमारा नॉर्थ पोल और साउथ पोल होता है, हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, ये दोनों ध्रुवीय प्रदेश है, उत्तर ध्रुव, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। तो ये ध्रुवीय प्रदेश जो है ना, यहाँ पर जो मिट्टी है इसका अभाव होता है, मृदा का अभाव होता है, इसके कारण यहाँ पे वनस्पतियों का भी अभाव होता है, ठीक है। अब एक और बात बताती हूँ, जैसे मान लीजिए आपके पास उचित जलवायु भी है, भरपूर जल भी है, जितना जल चाहिए होता है प्लांट के ग्रो के लिए, पौधों को वृद्धि के लिए जितना जल चाहिए होता है वो भी है, सूर्य प्रकाश भी है आपके पास, ठीक है, लेकिन आपके पास मृदा नहीं है, तो बताइए क्या आपकी फसल उग पाएगी, क्या आप पौधों को उगा पाओगे? नहीं भाई, नहीं उगा पाओगे। यानी ये तीनों चीज़ें हो तो हो, ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ मृदा भी होनी चाहिए। अगर मृदा नहीं होगी तो फिर हमारे जो पौधे हैं वो नहीं उग पाएंगे। तो वही दिया है कि केवल उचित जलवायु, भरपूर जल और सूर्य प्रकाश के होने से ही वनस्पति की वृद्धि नहीं होती। इसके लिए उपजाऊ मृदा का भी आ, मतलब उसका भी महत्व है, ये होनी चाहिए, उपजाऊ मृदा होनी चाहिए, तभी जाके ये उग पाएंगे, ठीक है। अब मैं आपको कुछ और थोड़ा प्राचीन समय में लेकर के चलती हूँ, जैसे जो आप लोग इतिहास में जनरली पढ़ते हो, क्या आप लोगों ने सुना था कि पहले, मतलब इतिहास में पढ़ा होगा पाँचवीं कक्षा में, ऐसे आपके टीचर्स ने पढ़ाया भी होगा कि पहले के लोग क्या करते थे, उनको ना खेती के बारे में पता नहीं था, तो क्या करते थे, जानवरों का शिकार करके ही उसी को खाया करते थे। खेती के बारे में उतना कुछ पता नहीं था, फल फल वल मिल जाते थे तो वो भी खा लेते थे, ठीक है। तो फिर धीरे धीरे लोगों को पता चला कि हाँ, अगर हम लोग ये जो मिट्टी दिखाई दे रहा है, मृदा जो दिखाई दे रही है, अगर हम इसके अंदर डालेंगे, क्या डालेंगे, बीज डालेंगे तो वो उगेगा। धीरे धीरे उनको उसका ज्ञान हुआ, ठीक है। जब उनको ये बात पता चल गई तो फिर धीरे धीरे और थोड़ा समय बीतने के बाद उनको एक और बात पता चली कि जो मिट्टी उपजाऊ है, जो मृदा उपजाऊ है, उसमें कोई भी पौधा है वो अच्छे से ग्रो करता है, इसके बारे में उनको पता चला। और फिर उसके बाद ऐसे करके धीरे धीरे वो आगे बढ़ते जा रहे हैं, देखने देखिएगा फिर उनको ये समझ में आया कि जो उपजाऊ उपजाऊ मृदा है ना वो कहाँ पर पाई जाती है, तो उनको पता चला कि जो नदियों की घाटियाँ हैं, ठीक है, जो नदियों की नदियों के तट हैं, वहाँ पर उपजाऊ मृदा पाई जाती है, वहाँ पे पानी भी होता है। तो धीरे धीरे करके लोग क्या करने लगे, जो नदियाँ मतलब जो नदी वगैरह होते थे उनकी घाटी में जाकर के खेती करने लगे, क्योंकि वहाँ पे पानी भी होता था और उसके साथ साथ जो भूमि है वो उपजाऊ भी होती थी, तो वहाँ पर वो खेती करने लगे। और इस प्रकार से क्या हुआ, जो अलग अलग आप सुनते हैं ना सिविलाइजेशन यानी कि संस्कृति, ठीक है, तो उन संस्कृति का वहाँ पे विकास हुआ। किस संस्कृति का, यहाँ पे आप देखेंगे तो सिंधु हड़प्पा संस्कृति का विकास हुआ है ना। ये हम सुनते हैं ना कि पहले जो संस्कृति है उनका सबसे पहले विकास कहाँ पर हुआ, उनका उदय कहाँ पर हुआ, तो हम कहते हैं कि वो नदियों के किनारे हुआ, ठीक है। क्यों वहाँ पर हुआ, इस यही कारण है क्योंकि वहाँ पे उपजाऊ भूमि होती थी, पानी भी अवेलेबल होता था, तो लोग वहीं पे जाकर के क्या किया करते थे, खेती किया करते थे। और वहीं पे देखो अगर हम खेती कर रहे हैं तो फसल लगा देंगे, अब ऐसा तो थोड़े ना है कि फसल लगा दिया और हम चल चले जाएंगे कहीं और, ऐसे नहीं होगा। तो लोगों ने क्या किया, फसल लगाया तो उसकी देखभाल भी तो करनी पड़ेगी ना, तो धीरे धीरे करके वो सेटलमेंट बना करके, बस्तियां बना करके अपना वही नदियों के किनारे पे रहने लगे, ठीक है जी। तो देखो यहाँ पे वही बात बताई गई है, एक बार मैं आपको पढ़ करके बता देती हूँ कि भूमि में बीज डालने पर <coughs> उगता है यह मनुष्य को ध्यान में आने पर मृदा का उपयोग करना हमने प्रारंभ कर दिया। यानी जब हमें पता चला कि अगर हम भूमि पे बीज डालेंगे तो ये उगेगा, इसके अंदर से प्लांट्स यानी कि पेड़ उगेगा, पौधा उगेगा, तब जाके हमने मृदा का उपयोग करना शुरू कर दिया। और धीरे धीरे फिर हमें ये समझ में आया कि जो नदी वाले तट की मृदा है ना वो काफ़ी क्या होती है, उपजाऊ होती है, वहाँ फसलें अधिक अच्छी आती हैं, ठीक है। तो मनु तो जो मनुष्य थे वो वहीं पर समूह बनाकर रहने लगे और फलतः क्या हुआ, जो प्राचीन संस्कृतियां हैं उनका उदय हुआ, जैसे कि सिंधु संस्कृति, हड़प्पा संस्कृति, ठीक है जी। <clears throat> चलो आगे हम चलते हैं, आगे हम किसकी बात करेंगे, यहाँ पे कुछ और बातें करेंगे। चलो यहाँ तक तो हमने समझ लिया कि ठीक है हम किस प्रकार से नदियों के किनारे किस प्रकार से ये सारे संस्कृतियाँ आई वो तो हमने समझ लिया, लेकिन और इसके आगे हमें क्या समझना है, तो देखो बच्चों होगा क्या, अभी जो आपकी जनसंख्या है वो भी लगातार बढ़ ही रही है, पहले भी बढ़ रही थी अभी भी बढ़ ही रही है, है ना, लगातार बढ़ती जा रही है। तो अगर जनसंख्या बढ़ेगी तो लोगों की जो आवश्यकताएं हैं वो भी तो बढ़ेंगी। जैसे आप अपने फैमिली ही में ही बात कर लो, ये आपका परिवार है, ठीक है जी। तो मान लीजिए आपके घर में अभी कितने लोग हैं, एक है जी आपके पिताजी, ठीक है, और एक है आपकी, ओह माताजी, रुकिए रुकिए, मान लीजिए ये पिताजी मा, माताजी, मान लीजिए दो ही लोग हैं, ये पिताजी हो गए और ये आपके माताजी हो गए, आपके नहीं मतलब ऐसे ही एग्जाम्पल ले लो, ठीक है, उदाहरण के लिए आपको बता रही हूँ। तो माताजी और पिताजी बस पहले एक परिवार में थे, तो क्या होगा, इनको कम ही राशन लगेगा, ठीक है, बस दो ही लोगों का खाना ये लोग खाएंगे, इनके घर में दो ही लोगों का खाना लगेगा। लेकिन मान लो अब इनके बच्चे भी हो गए, ठीक है जी, एक दो तीन चार ऐसे करके यहाँ पर और भी परिवार जैसे बढ़ता है ना तो बढ़ गया, ठीक है। तो मान लीजिए अब ये लोग तीन हो गए, अब अगर तीन हो गए तो इनको ज़्यादा भोजन की ज़रूरत पड़ेगी, है ना। मान लीजिए अब ये चार हो गए, ठीक है, तीन से चार हो गए, अब तीन से चार होने के बाद क्या होगा, और इनको भोजन चाहिए होगा। तो यहाँ पे आप क्या देख पा रहे हैं, जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है वैसे वैसे इनकी जो आवश्यकताएं है ना, अभी इनके घर में ज़्यादा राशन लगेगा, पहले कम लगता था, तो जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है वैसे वैसे इनकी जो आवश्यकताएं हैं ना वो भी बढ़ती ही जा रही हैं, ठीक है। तो जैसे हमारे घर में ये हमें देखने के लिए मिलता है वैसे ही हमारे देश में भी तो हो सकता है, अगर जनसंख्या बढ़ेगी तो लोगों की आवश्यकताएं भी बढ़ेंगी, है ना, क्योंकि सब लोग खाना खाएंगे भैया, ठीक है। तो इसके कारण लोगों ने क्या किया है प्यारे बच्चों, बड़े पैमाने पर और अधिक अनाज प्राप्त करने लगा, ठीक है। बड़े पैमाने पर बढ़ती जनसंख्या के लिए मानव कृषि द्वारा अनाज प्राप्त करने लगा, ठीक है। फिर कृषि तथा उसमें फसलों का उत्पादन या प्रमुख रूप से जल की उपलब्धता एवं प्रदेश की मृदा पर आधारित होता है, है ना। बार बार आपको बता रही हूँ कि ये जो कृषि है वो किसके ऊपर, मतलब जनरली मेनली वो किसके ऊपर आधारित होता है, तो वहाँ पे पानी की उपलब्धता उपलब्धता कितनी है और वहाँ की मृदा कैसी है, ठीक है, उसकी क्वालिटी कैसी है, इसके ऊपर वह डिपेंड करता है, ठीक है। यह बात मानव को समझ में आ गई और जिसके कारण मानव जो है वो वो उपजाऊ भूमि की खोज करने लगा और जहाँ पर भी उसको उपजाऊ भूमि मिले वो वहीं पर खेती वगैरह सब करने लगता और वहीं पे बस्ती बना करके रहने लगता था, ठीक है। फिर उसके पश्चात क्या हुआ प्यारे बच्चों, तो उसके पश्चात भरपूर फसलों के उत्पादन प्राप्त करने के लिए मानव मानव मृदा की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए विविध प्रयास करने लगा। जैसे अभी मानव को ये बात तो पता चल चुकी थी कि अगर हमें अगर हमें अच्छी फसल चाहिए तो मृदा की जो गुणवत्ता है वो अच्छी होनी चाहिए, हाई क्वालिटी का होना चाहिए। तो अब उसको मृदा को वो हाई क्वालिटी का बनाने के लिए अलग-अलग प्रकार के जो प्रयास है वो करने लगा, ठीक है। तो इसके लिए वो विविध प्रकार की खादों का उपयोग करने लगा, परिणामतः कृषि उत्पादन में अत्यधिक वृद्धि हुई। जैसे मैं आपको बताती हूँ, देखो पहले के लोग क्या किया करते थे, आप सुनिएगा ध्यान से। आ, पहले केमिकल, मतलब अभी के टाइम पे केमिकल वाले चीज़ों का ज़्यादा यूज़ हो रहा है, पर जनरली मैं गांव वगैरह की बात बताती हूँ, अभी मैंने खुद देखा है, मेरी बात बता रही हूँ, ठीक है। मेरे गांव में ना कौन सी खाद का यूज़ क्या करते थे, तो जो काऊ डंग वगैरह होते हैं ना, गाय का गोबर, ओके, और खरपतवार तो वो तो उसमें गिरते ही थे वो खेत, खेत के अंदर, बाकी उसका वो उपयोग किया करते थे, ठीक है।
राइट। अब जैसे जैसे समय बीता समय बीता, लोगों को लगा कि हमें क्या करना चाहिए और और ज़्यादा फसल चाहिए, तो इसके लिए वो वो लोग क्या करने लगे, रासायनिक खादों का यूज़ करने लगे, ठीक है। फिर धीरे धीरे करके टेक्नोलॉजी और बढ़ी और बढ़ी और इस प्रकार से सब लोग अभी उसका यूज़ करते हैं अपने उत्पादन को बढ़ाने के लिए, ठीक है। लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया ना कि अगर आप केमिकल वाली चीज़ों का, रासायनिक चीज़ों का यूज़ करोगे तो जो आपकी मिट्टी की गुणवत्ता है ना, सॉइल की गुणवत्ता, वो घट जाती है। इसीलिए कोशिश करो कि हम क्या करें, जैसे केचुआ खाद का उपयोग करें, गाय के गोबर का उपयोग करें, ठीक है, इस प्रकार से हम कर सकते हैं, राइट। चलिए अब यहाँ पे एक और बात बताती हूँ कि मृदा के प्रकारों के अनुसार ही अनाज, फूल, फल आदि की उपज ली जाती है, यानी जहाँ पर जिस प्रकार की मृदा रहेगी उस मृदा से उसी प्रकार की जो खेती, उसी प्रकार की जो फसल है वो ली जाती है, ठीक है। जैसे मैं आपको मेरे गाँव की बात बता रही हूँ, ठीक है, मेरे नानी के वहाँ पे, हमारे नानी का मतलब खेत है कई जगह, तो एक खेत ना हमारा काफ़ी दूर था, ठीक है। तो वहाँ पर हम क्या किए, मतलब वहाँ पर क्या उगाते थे आपको बता रही हूँ, वहाँ पर ना मूंगफली उगाया करते थे। अब मुझे समझ नहीं आता था, मैंने नानी को पूछा कि मुझे एक बात बताओ, हमारा तो इतना पास पास में घर है, फिर भी मूंगफली उगाने के लिए हम उतना, क्योंकि वो खेत काफ़ी दूर था, वहाँ पर गाड़ी से जाना पड़ता था, ठीक है। तो हम वहाँ पर जाते भी थे खेलने उलने, ऐसे मैं छोटी थी तो वहाँ पर जा कर के खूब खेला भी करते थे। तो मैं वही नानी से पूछती थी कि मुझे एक बात बताओ कि मूंगफली तो ये हम इधर वाले खेत में भी उगा सकते हैं, फिर उतना दूर क्यों जाते उगाने के लिए? तो वहाँ पे उन लोगों ने मुझे बताया था कि वहाँ की मिट्टी जो है उसमें जो मूंगफली है ना वो अच्छे से उगेगी, ठीक है। तो इसीलिए वहाँ पर क्या करते हैं, मूंगफली को उगाया जाता है। तो आप यहाँ से समझ सकते हो कि जहाँ पर जिस प्रकार की मृदा रहेगी उसी प्रकार से उस, उसी वहाँ से उसी टाइप का क्या लिया, लिया जाता है, उपज ली जाती है, ठीक है। जैसे अगर मैं बात करूँ, ये महाराष्ट्र के दक्कन के पठार पर जो रेगुर मृदा का क्षेत्र है, यहाँ पर ज्वार और बाजरा जैसी फसलें जो है वो अच्छी होती हैं, इसीलिए यहाँ पे इन्हीं का उत्पादन किया जाता है। जबकि कोंकण, केरल, तमिलनाडु, ये सभी देखो साउथ इंडिया के पार्ट हैं, कोंकण, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, यहाँ पे चावल का उत्पादन अच्छा होता है। यहाँ की जो मृदा है ना वो चावल के उत्पादन के लिए अच्छी है, तो इसीलिए वहाँ से ये उत्पादन लिया जाता है। और अगर मैं मध्य प्रदेश की बात करूँ तो यहाँ की जो मृदा है वो आलू के लिए उपयुक्त है, इसीलिए यहाँ पे आलू की फसल उगाई जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये सारी चीज़ें यहाँ पर होती है। और आपको एक और बात बताऊँ, जहाँ पर जिस प्रकार का उत्पादन होता है उस प्रकार से लोगों का जो खान पान है, लोगों का जो ये भोजन है वो निश्चित होता है। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ, ये जो साउथ इंडिया वाले पार्ट है वहाँ पे चावल की खेती ज़्यादा होती है। तो आप लोगों ने देखा होगा कि जैसे मैं इडली इडली डोसा की बात करूँ, ये सब कहाँ का फूड है, वो साउथ इंडिया यानी कि दक्षिण भारत का फूड है, है ना। क्यों ऐसा? क्योंकि वहाँ पे चावल ज़्यादा हो रहा है, तो लोग क्या करते हैं, चावल से बनने वाली चीज़ों का ज़्यादा उपयोग करते हैं। जैसे इडली और ये डोसा, ये किससे बनाया जाता है, चावल से ही बनाया जाता है ना। तो जैसा जहाँ पे उत्पादन होगा उस प्रकार से लोगों का जो खान पान है वो डेवलप हो जाता है। देखो यहाँ पे लिखा है ना, स्थानीय उत्पादन के अनुसार वहाँ के लोगों का आहार, खान पान बोलो या फिर आहार निश्चित होता है, ठीक है जी। चलो अब यहाँ पे कुछ और बातें बताती हूँ। देखो एक और बात समझने का प्रयास कीजिएगा, इतना हमने देख लिया ना, हाँ, और नीचे क्या और ज़्यादा कुछ है नहीं। देखो एक और बात बताती हूँ कि अब जो मृदा है ना वो हर जगह उपजाऊ नहीं होती है, कहीं कहीं पे अनुपजाऊ भी होती है। तो वहाँ के लोग करें तो करें क्या? मान लीजिए उस, मान लीजिए किसी देश की मृदा जो है उपजाऊ नहीं है, वहाँ पे वहाँ पे खेती हो ही नहीं सकती, तो अब वहाँ के लोग क्या करेंगे बताइए, क्या करेंगे? मतलब उनके पास रास्ता क्या है? खाने के लिए तो भाई खाना चाहिए, अब बिना खाने के रह नहीं पाएंगे। तो क्या करते हैं, दूसरे देशों से, यानी जहाँ पर मिट्टी उपजाऊ है, जहाँ के लोग अनाज का उत्पादन करते हैं, वहाँ से वो लोग क्या करते हैं, अनाज का निर्यात कर लेते हैं। क्या करते हैं? निर्यात। सही बोला ना मैंने? निर्यात नहीं, आयात। देखो हाँ, आपको बता देती हूँ पहले आयात और निर्यात के बारे में। देखो एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट, एक होता है प्यारे बच्चों आयात और दूसरा होता है निर्यात, ठीक है। अरे ये क्या हो रहा है, निर्यात, एक्सपोर्ट इंपोर्ट इसको इंग्लिश में बोलते हैं। आयात मतलब क्या होता है, जब हम दूसरे देशों से सामान अपने देश में मंगा रहे हैं तो वो हम कहते हैं आयात करना, ठीक है। और जब हम हमारा सामान दूसरे देशों में भेज रहे हैं तो उसको कहते हैं निर्यात करना, ठीक है। तो जहाँ पर फूड वगैरह अच्छे से नहीं होते हैं, ठीक है, वो लोग क्या करते हैं, दूसरे देशों से जो अनाज है उसका आयात कर लेते हैं, यानी कि अपने देश में मंगा लेते हैं। तो इसको आप समझ के रखिएगा। तो देखो यहाँ पे वही लिखा हुआ है कि जिस प्रदेश में कृषि कृषि योग्य मृदा नहीं है, उन प्रदेशों उन प्रदेशों में पड़ोसी देशों से अनाज आयात कर वहाँ की आवश्यकता पूरी करनी पड़ती है, ठीक है। तो जो भी उनके पड़ोसी देश है ना, वहाँ से वो लोग क्या करते हैं, अनाज का अनाज को आयात कर लेते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल आप देख सकते हो, सऊदी अरब, कतर कतर, ओमान आदि देश अपनी आवश्यकताएं कहाँ से पूरी करते हैं, मतलब जो उनकी अनाज की आवश्यकता है ना वो कहाँ से पूरी करते हैं ये तीनों देश, तो चीन, भारत और अमेरिका जैसे देशों से माल का आयात करके पूर्ण करते हैं, ठीक है। और एक और बात सुन लो, जिन प्रदेशों में उपजाऊ मृदा होती है उन प्रदेशों में अनाज की स्वयं निर्भरता दिखाई देती है। जैसे कि हम बात करते हैं हमारे भारत देश की, ठीक है। यहाँ पे हम क्या है, अनाज के मामले में आत्मनिर्भर है, हमें किसी से अनाज लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ पे इतना तो अनाज हो ही जाता है कि हम लोग उसको प्रॉपरली अच्छे से खा पाएँ और हम क्या करते हैं दूसरे देशों में भी निर्यात कर सकते हैं, इतना अनाज हमारे यहाँ पे होता है, मतलब अनाज की कोई कमी नहीं है। तो हम इस मामले में क्या है प्यारे बच्चों, स्वयं निर्भर हैं, आत्मनिर्भर हैं, ठीक है। तो वही है, क्योंकि हमारे यहाँ की मृदा काफ़ी उपजाऊ है, इसलिए यहाँ पे अच्छे से फसलें वगैरह सब कुछ उगती हैं। तो इसका परिणाम क्या होता है कि यहाँ पर बस्तियाँ कैसी पाई जाती हैं, केंद्रित पाई जाती हैं, ठीक है जी। और यहाँ पे एक और बात समझिएगा कि जहाँ पर जिस प्रकार की फसल होती है ना, वहाँ पर उस प्रकार के जो उत, मतलब ये है कारखाने लगा दिए जाते हैं। जैसे कि जहाँ पर गन्ना गन्ना ज़्यादा होगा, ठीक है, गन्ना उत्पादन क्षेत्र में किस प्रकार के कारखाने लगाए जाएंगे, तो चीनी वाले कारखाने लगा दिए जाएंगे, क्योंकि चीनी किसके बनता है बोलना ज़रा, गन्ने का बनता है, ठीक है। तो जहाँ पे गन्ना ज़्यादा अच्छे से उग रहा है वहाँ पे लोग क्या करते हैं, वहाँ पे चीनी वाला कारखाना लगा मतलब लगा देते हैं, ताकि जब उनको गन्ने की ज़रूरत पड़े तो वो आसानी से वहीं उस एरिया में से ही गन्ना मंगा सके, ठीक है, क्योंकि गन्ने से ही चीनी बनेगा। और मान लीजिए कहीं पे फल उत्पादन क्षेत्र है तो वहाँ पे फल फल प्रक्रिया उद्योग लगा देंगे, यानी फलों से बनने वाली चीज़ें जो है उसका कारखाना लगा देंगे। तो इस प्रकार से ये हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। समझ आया कि नहीं? ये मैं आपको थोड़ा सा ये ना विस्तार से ये एक्सप्लेन करना चाहूँगी। मान लीजिए प्यारे बच्चों ये एक क्षेत्र है, ठीक है, तो यहाँ पर ना गन्ने की खेती बहुत अच्छी होती है। अब किसी को क्या करना है ना, गन्ना का फैक्ट्री लगाना है, गन्ना का कारखाना लगाना है। तो क्या वो गन्ने की फैक्ट्री यहाँ पर लगाएगा? ये भी एक कोई क्षेत्र है, यहाँ पे गन्ना नहीं होता, यहाँ पे गन्ना होता है, उसको अब फैक्ट्री लगाना है। तो सोचो कहाँ पे लगाएगा, यहाँ पे कि यहाँ पे? अगर उसने अपना कारखाना इधर लगाया प्यारे बच्चों, मान लीजिए ये कारखाना उसने यहाँ पर लगा दिया, तो उसको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से गन्ना मंगाना पड़ेगा। तो ऐसे ऐसे करके ट्रक में भर करके जाएगा गन्ना इनके कारखाने में, और तब जाके ये क्या कर पाएंगे, चीनी बना पाएंगे, ठीक है। और मान लीजिए एक व्यक्ति, मान लीजिए एक तो ए व्यक्ति है और ये दूसरा बी है, तो ए ने यहाँ पे कारखाना लगाया है और जो बी है ना, बी बड़ा होशियार है, इसने क्या किया, अपने गन्ने की फैक्ट्री ना यहाँ पे लगा दी, इसी क्षेत्र में लगा दिया, ठीक है। अब क्या होगा, जब इसको गन्ना चाहिए होगा तो आसानी से क्या करेगा, इसी क्षेत्र में से ऐसे ऐसे करके गन्ना मंगा लेगा और अपनी फैक्ट्री में उसका यूज़ करके चीनी बना लेगा। तो देखो <clears throat> मुझे एक बात बताना, जब ये गन्ना इनके फैक्ट्री तक जाएगा, ऐसे फ्री में जाएगा क्या? नहीं, ट्रक ट्रक में किसी न किसी चीज़ में भर के जाएगा ट्रैक्टर की मदद से। तो जब ट्रैक्टर लेकर के जाएगा, वो ट्रक लेकर के जाएगा तो भाड़ा भी तो लेगा। तो अगर ये ज़्यादा दूरी तय कर रहा है, मतलब यहाँ पर जो भाड़ा है वो ज़्यादा होगा और यहाँ पे क्या होगा प्यारे बच्चों, कम होगा। देख रहे हैं आप लोग कितना डिफरेंस आ रहा है। तो इसीलिए आ, मतलब क्या करेंगे, दिमाग वाली बात कौन सी है कि आप जो कारखाना है वो यहीं पर लगाओ ना, उतना दूर क्यों लगा रहे हो, आपका कितना खर्चा बढ़ जा रहा है, ठीक है। तो इसीलिए क्या किया जाता है, ताकि आसानी से कच्चा माल मिल सके, इसीलिए उसी क्षेत्र में उस टाइप के कारखाने को लगा दिया जाता है, ठीक है जी। आइए <clears throat> भविष्य में इन प्रदेशों का विकास होता हुआ भी हमें दिखाई देता है। भविष्य में ये जो प्रदेश हैं ये विकास भी करते हैं, जैसे कि देखो यहाँ पे, अरे आजा, <laughs> ये है, ठीक है, ये गन्ना क्षेत्र है, यहाँ पे इन्होंने फैक्ट्री लगा दी, अब अच्छे से सब कुछ हो रहा है, तो लोग क्या करने आएंगे, यहाँ पे काम करने आएंगे, ठीक है, ये कारखाने में। फिर काम करते करते इधर लोग बस भी सकते हैं और इस प्रकार से ये जो प्रदेश है इसका विकास भी हो जाएगा, ठीक है। तो यस, ये होता है प्यारे बच्चों मिट्टी के बारे में, यानी सॉइल के बारे में। सॉइल सॉइल मतलब मिट्टी और मृदा दोनों सेम नहीं है, मैंने आपको पहले ही बता दिया था, दोनों में अंतर हमें देखने के लिए मिलता है। अब देखो इसके आगे हमें क्या पढ़ना है, तो इसके आगे हमें पढ़ना है मिट्टी के प्रकार, मतलब सॉइल के, मृदा के प्रकार, ठीक है। तो इसको हम लोग कब पढ़ेंगे, इसको हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, आप लोग अगला लेक्चर जरूर देखिएगा, ठीक है। देखो मृदा के प्रमुख रूप से पांच प्रकार किए जा सकते हैं, तो वो कौन-कौन से प्रकार होते हैं वो हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के उस वीडियो को भी देख लीजिएगा प्यारे बच्चों, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, आपको बता देती हूँ। देखो अगर आप सभी लोगों ने हमारे ऐप को डाउनलोड नहीं किया है ना प्यारे बच्चों, तो आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हर एक सब्जेक्ट का आप लोगों को टेक्स्ट बुक यानी कि ये जो किताब होती है ना वो उपलब्ध हो जाएगा। इसके अलावा जो आपके आंसर्स मतलब नोट्स वगैरह है वो भी वहाँ पे अपलोड है, तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। और ये एक हमारा, ये क्या आ रहा है, ये अपने आप ही पता नहीं क्या आ गया, एक और हमारा ऐप है, हमारे एस के क्लास का ऐप, तो आप लोग इसको भी डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर से, ठीक है जी। तो बस इतनी ही बातें बतानी थी, चलिए आज के लिए इतना ही, मिलेंगे हम लोग बहुत ही जल्द अगले वीडियो में, ध्यान रखिएगा अपना, ठीक है। चलो चलो बच्चों, बाय।